नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम। कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और कंपटीशन एग्जाम की तैयारी में लगे होंगे। प्यारे बच्चों, आज अपन इस Current Affairs की सेशन में चर्चा करेंगे कि PM मोदी के द्वारा कहां-कहां पर कौन-कौन सी योजनाओं का उद्घाटन किया या शुभारंभ किया गया। तो तमाम जानकारी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और Current Affairs की जो सूचना है वो पूछी जाती है, कोई भी चाहे कंपटीशन एग्जाम हो, चाहे स्टेट लेवल की हो या सेंट्रल लेवल की हो, सब में Current Affairs के 10-12 क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आज के इस सेशन के अंदर अपन कंप्लीट जानकारी देखेंगे कि अब तक PM मोदी द्वारा कहाँ-कहाँ पर कौन-कौन सी योजनाओं का शुभारंभ किया गया है या केंद्र सरकार की कौन-कौन सी योजनाएं चल रही है जिसमें PM मोदी ने भाग लिया है, उद्घाटन करने में गए या और कहीं भी। तो जो जितने भी इनसे PM मोदी से जुड़े हुए प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न अगर कंपटीशन एग्जाम में बन रहे हैं, वो सारे के सारे अपन डिस्कस यहाँ पर करने वाले हैं प्यारे बच्चों। तो अगर आप पहली बार Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आए हो तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। और प्यारे बच्चों, आज ही Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी सबसे पहले और समय पर मिल सके। इसके अलावा अगर आपको डेली Current Affairs की जानकारी लेनी हो तो Infusion Notes के इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको डेली Current Affairs की जानकारी मिल जाएगी। तो उन चैनल्स को भी आप फॉलो कीजिएगा, जहां से आपको डेली Current Affairs की जानकारी है वो मिल जाएगी। देखिएगा, फर्स्ट पॉइंट है, 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन PM नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक में किया। अब यही प्रश्न अगर आपके सामने आ जाए कि कर्नाटक के अंदर PM मोदी ने कौन से या कितने नंबर के युवा राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया, तो उसमें आपको बताना 26वें नंबर का। कितने नंबर का था? 26वें नंबर का था। चलिए नेक्स्ट आगे देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देवनारायण जी के जन्मोत्सव के अवसर पर आसिंद भीलवाड़ा में आए थे, यानी कि भीलवाड़ा राजस्थान के अंदर आए थे। कब आए थे? भगवान देवनारायण के मंदिर में आए थे और देवनारायण जी का जो जन्मोत्सव था उस समय PM मोदी है जो आसिंद भीलवाड़ा में राजस्थान में आए थे। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में एमवी गंगा विलास क्रूज का लोकार्पण किया कि गंगा नदी के अंदर है क्रूज चलाया जा रहा है, कौन सा है? एम वी गंगा विलास क्रूज है। उसका लोकार्पण किसके द्वारा किया गया है प्यारे बच्चों? पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा इस क्रूज का निर्माण, जो उद्घाटन है वो किया गया है, लोकार्पण किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा आगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 23 जनवरी 2023 को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीप का नाम परमवीर चक्र विजेता के नाम पर रखने की घोषणा की है। तो ये भी अपने आप में बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न और पॉइंट बन जाता है। क्या कहा गया इसमें? प्रधानमंत्री PM मोदी ने 23 जनवरी, ये तिथि भी आपको ध्यान में रखनी है, 23 जनवरी 2023 को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े अनाम द्वीप का नाम है परमवीर चक्र विजेता के नाम पर रखने की घोषणा की है। ये देखिएगा पिक्चर में भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। चलिए आगे देखिएगा, 4 फरवरी 2023 को Delhi Mumbai greenfield expressway के राजस्थान से दौसा खंड का उद्घाटन किया कि दिल्ली से मुंबई के बीच में ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे बनाया गया है, उसमें पीएम मोदी ने जो राजस्थान से दौसा के जो खंड है उसका उद्घाटन किया था। बहुत ही शानदार एक्सप्रेसवे बना है, चारों ओर हरियाली हरियाली है और आप अगर एक बार वहाँ विजिट करोगे, देखोगे उस एक्सप्रेसवे का, तो आपको लगेगा वास्तव में शानदार एक्सप्रेसवे बनाया है। तो इसका जो खंड का उद्घाटन कब किया गया था? 4 फरवरी 2023 को। ये आपको ध्यान में रखना प्यारे बच्चों। और ये भी ध्यान में रखना है कि ये ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस है कहाँ से कहाँ तक बनाया गया है? दिल्ली से मुंबई तक। कहाँ तक? दिल्ली से मुंबई तक ये बनाया गया है। राजस्थान से दौसा के बीच का जो खंड है उसका उद्घाटन 4 फरवरी 2023 को पीएम मोदी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एशिया के सबसे बड़े एयर शो का उद्घाटन बेंगलुरु से किया। कहाँ से किया? कि पीएम मोदी के द्वारा एशिया के सबसे बड़े एयर शो का उद्घाटन बेंगलुरु से किया गया। तो ये भी अपने आप में क्या है, इम्पोर्टेंट प्रश्न पॉइंट बनता है। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान से जल जन अभियान का वर्चुअल शुभारंभ किया। तो ये देखिएगा, जल जन अभियान का वर्चुअल शुभारंभ किसने किया, किसके द्वारा किया गया? तो PM मोदी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। चलिए आगे देखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनके ऊपर अपन चर्चा करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने नई दिल्ली में बारिशु कन्नड़ दिमावा महोत्सव का उद्घाटन भी किया। तो ये कहाँ से किया? दिल्ली में किया है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक स्थित शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन भी किया है। और नेक्स्ट देखिएगा, आपदा जोखिम न्यूनीकरण के राष्ट्रीय मंच के तीसरे सत्र का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेस वे का उद्घाटन 12 मार्च 2023 को पीएम नरेंद्र मोदी ने किया। कब किया? 12 मार्च 2023 को। तो ये डेट भी आपको ध्यान में रखनी है। कहाँ पर किया? बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेस वे, इसका उद्घाटन 12 मार्च 2023 को किया। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हुबली धारवाड़, हुबली धारवाड़ में दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया। तो ये भी आप अपने आप में यहाँ पर एक प्रश्न बन जाता है कि दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर है? हुबली धारवाड़, जो कर्नाटक में है धारवाड़। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस रेलवे प्लेटफॉर्म है इसका उद्घाटन है किया गया। नेक्स्ट देखिएगा, call before you dig app Narendra Modi ने लॉन्च किया। पीएम मोदी ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? Call before you dig app है, ये ऐप पीएम मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने व्हाइट फील्ड के के आर पुरम यानी कि कोदुगोड़ी से कृष्णन कृष्णराजपुरम मेट्रो लाइन का उद्घाटन बेंगलुरु कर्नाटक से किया। कहाँ से किया है? बेंगलुरु में उद्घाटन किया है पीएम मोदी ने व्हाइट फील्ड के आर पुरम कादुगोड़ी से कृष्णराजपुरम इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट देखिएगा, वार्षिक बेस्टिल डे परेड में अतिथि के रूप में नरेंद्र मोदी को फ्रांस ने आमंत्रित किया। फ्रांस सरकार ने भी पीएम मोदी को आमंत्रित किया। किसमें किया है? वार्षिक बेस्टिल डे परेड में अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। नेक्स्ट है देखिएगा, पीएम नरेंद्र मोदी ने ग्यारहवीं वंदे भारत ट्रेन को मध्य प्रदेश से शुरू किया है। कितने, कौन से नंबर की है? ग्यारहवीं है। और इसको कहाँ से शुरू किया है? मध्य प्रदेश से शुरू किया है। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना से सिकंदराबाद तिरुपति वंदे भारत को हरी झंडी दिखाई। कौन सी को? तिरुपति वंदे भारत को हरी झंडी दिखाई है। नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 जारी करने वाली सुरक्षा कैबिनेट समिति के अध्यक्ष पीएम नरेंद्र मोदी थे। तो इसका भी आपको ध्यान में रखना है। ये जो यहाँ पर जितने भी पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, ये एग्जाम की दृष्टि से अति इम्पोर्टेंट पॉइंट है, वो बनते हैं। आप अगर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही लाभदायक है, वो साबित होने वाले हैं। नेक्स्ट देखिएगा, गुवाहाटी में पूर्वोत्तर के पहले एम्स का उद्घाटन है पीएम मोदी के द्वारा किया गया है। कहाँ पर किया गया? गुवाहाटी में। नेक्स्ट है, पीएम मोदी ने केरल की व्यावसायिक राजधानी कोच्चि में भारत की पहली वाटर मेट्रो की शुरू किए, उसका जो शुभारंभ किया है, शुरू की है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। पीएम मोदी ने 30 अप्रैल 2023 को मन की बात का सौवां एपिसोड संबोधित किया। तो यह भी बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है कि सबसे पहला पॉइंट तो यही बन जाता है कि दुनिया का ऐसा कौन सा प्रधानमंत्री है जो मन की बात करता है, जनता से अपने मन की बात है वो शेयर करता है, तो उसमें नाम आ जाता है आपका पीएम नरेंद्र मोदी का। और पीएम नरेंद्र मोदी ने अब तक कितने बार मन की बात कर ली है? तो सौवीं बार। और सौवां एपिसोड कब आया था मन की बात का? 30 अप्रैल 2023 को। ये मन की बात का सौवां एपिसोड कब संबोधित किया गया था? 30 अप्रैल 2023 को। नेक्स्ट है, जी सेवन देशों की बैठक जापान में हुई। पीएम मोदी बतौर अतिथि के रूप में वहां पर शामिल हुए थे। कहां पर हुई जी सेवन की बैठक है? वो जापान में हुई और वहां पर पीएम मोदी बतौर अतिथि के रूप में वहां पर क्या हुए? शामिल हुए थे। नेक्स्ट है, पीएम मोदी ने जापान के हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण भी किया है। जब वहां जापान गए तो जापान में जो हिरोशिमा स्थान है वहां पर महात्मा गांधी की प्रतिमा है उसका अनावरण भी किया। नेक्स्ट है, आगे देखिएगा, फिजी और पापुआ न्यूगिनी देश ने पीएम नरेंद्र मोदी को अपने देश का सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित भी किया है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने ऑस्ट्रेलिया दौरे के दौरान सिडनी शहर के हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया है। तो ये भी अपने देशवासियों के लिए बहुत ही गर्व की और अच्छी बात है कि पीएम मोदी के द्वारा ऑस्ट्रेलिया दौरे के दौरान सिडनी शहर का हैरिस पार्क है, उसका नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया। क्या कर दिया? लिटिल इंडिया कर दिया गया। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन वीर सावरकर की जयंती के ऊपर किया। अब ये भी अपने आप में प्रश्न बन जाता है कि नया जो संसद भवन बना है उसका उद्घाटन किसकी पुण्यतिथि पर हुआ? तो वीर सावरकर की जो जयंती है उसके ऊपर इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एशिया की सबसे बड़ी Hindustan aeronautic limited helicopter factory का उद्घाटन तुमकुरु यानी कर्नाटक के अंदर है, वहां पर इसका उद्घाटन है PM मोदी के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने नई दिल्ली में पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का उद्घाटन भी किया, PM मोदी के द्वारा ही इसका उद्घाटन है किया गया। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री मोदी ने ऑप्टिकल फाइबर केबल जैसी अंतर्निहित संपत्तियों के नुकसान को रोकने के लिए कॉल बिफोर you dig यानी कि call before you dig app का लॉन्च है वो PM मोदी के द्वारा किया गया। नेक्स्ट देखिएगा, प्रधानमंत्री मोदी ने पांचवीं अंतर्राष्ट्रीय आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना सम्मेलन 2023 को भी संबोधित किया। किसके द्वारा किया गया? PM मोदी के द्वारा। तो इस सेशन के अंदर जितने भी मैं पॉइंट बता रहा हूँ ये PM मोदी से जुड़े हुए हैं और इम्पोर्टेंट पॉइंट बन रहे हैं। एग्जाम की दृष्टि से अति इम्पोर्टेंट पॉइंट आप इनको मानकर है याद कर सकते हो। कंपटीशन एग्जाम में Current Affairs की जानकारी हर एग्जाम के अंदर है पूछी जाती है। नेक्स्ट है, PM मोदी ने नई दिल्ली में economic time global business summit 2023 की अध्यक्षता PM मोदी के द्वारा भी की गई। नेक्स्ट है, PM मोदी ने नई दिल्ली में वैश्विक मिलेट्स सम्मेलन 2023 का उद्घाटन भी PM मोदी के द्वारा ही किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, PM मोदी ने नई दिल्ली में रायसीना डायलॉग 2023 के आठवें संस्करण का उद्घाटन भी PM मोदी के द्वारा ही किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, PM मोदी ने दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल की आधारशिला भावनगर गुजरात में रखी। ये भावनगर कहाँ पर है? गुजरात राज्य में है। तो यहाँ पर देखिएगा, PM मोदी के द्वारा दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल की आधारशिला भावनगर गुजरात के अंदर ही PM मोदी के द्वारा रखी गई है। नेक्स्ट है, PM Modi, मोदी ने मोढेरा मोढेरा गुजरात को भारत का पहला 24 फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित कर दिया है कि यहाँ पर 24 घंटे सातों दिन क्या है, सौर ऊर्जा संचालित रहेगी। कौन सा गांव है? मोढेरा। और मोढेरा गांव कहाँ पर है? गुजरात के अंदर है, स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अगला पॉइंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म प्रगति के इकतालीसवें संस्करण की बैठक की अध्यक्षता भी PM मोदी के द्वारा की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, PM मोदी ने पहले अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो 2023 का उद्घाटन नई दिल्ली के अंदर है किया। नेक्स्ट पॉइंट है, PM मोदी ने राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित भी कर दिया है। तो ये देखिएगा, बांसवाड़ा का जो मानगढ़ धाम है इसको राष्ट्रीय स्मारक घोषित कर दिया गया है। ये भी PM मोदी के द्वारा ही घोषणा की गई है। नेक्स्ट है, PM मोदी ने सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का उद्घाटन इंदौर मध्य प्रदेश में इसका उद्घाटन किया। तो ये जो मेन मेन पॉइंट थे PM मोदी के द्वारा उद्घाटन किया या कहाँ पर राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया या अन्य जो इनसे जुड़े हुए जो पॉइंट थे, जो एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट पॉइंट थे, वो मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर किए हैं। तो प्यारे बच्चों, Infusion Notes टीम के द्वारा आपको दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर आपको डेली Current Affairs की क्वेश्चन चाहिए, डेली Current Affairs की जानकारी लेनी हो तो Infusion Notes के इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल को आप फॉलो कीजिएगा, वहां से आपको डेली Current Affairs की जानकारी है वो मिल जाएगी। और इसके अलावा Infusion Notes का जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पर आपको रोज़गार से जुड़ी जानकारी, इसके अलावा जो ये यूनिक कोई पॉइंट बनते हैं Current Affairs से जुड़े हुए या हैंड रिटन नोट्स की जानकारी, ये आपको Infusion Notes के यूट्यूब चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। प्यारे बच्चों, तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस जानकारी को, इस सूचना को अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कीजिए, जिससे अगर आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार तैयारी कर रहा है तो उसको भी इस जानकारी का लाभ मिल सके। चलिए मिलते हैं अपन किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। राम राम।